तो देखो, जब भी कभी Sale आती है ना, मैं तो अपनी तरफ से आप लोगों को जो भी अच्छे ऑफर्स है, डिस्काउंट्स है, सब कुछ बताती ही बताती हूँ। लेकिन होता क्या है ना कि इस Sale का हम तो फ़ायदा उठाते ही उठाते हैं, लेकिन कंपनीज भी पीछे नहीं हटती है। I mean जो भी उनका बचा खुचा स्टॉक होता है वो इसी Sale में खाली हो रहा होता है। इसी वजह से कई सारे ऐसे फ़ोन्स जो कि आज की तारीख में बिल्कुल भी सेंस नहीं बनाते, वो भी हमें ऑफ़र में देखने को मिल जाते हैं, या फिर कई सारे ऐसे फ़ोन्स होते हैं जहाँ पर फेक ऑफर्स दिखाए जाते हैं। तो एग्जैक्टली मैं अमेज़ॉन की इस ग्रेट इंडियन फेस्टिवल Sale में कौन से वो स्मार्टफोन्स हैं जहां पर अच्छा डिस्काउंट है, ऑफर है, जो आपको एक्चुअली में परचेस करना चाहिए, और कौन से ऐसे फ़ोन्स हैं जिसको आपको बिल्कुल इग्नोर कर देना चाहिए, सबके बारे में बात की जाएगी इस वीडियो में। और हाँ, वैसे फ्लिपकार्ट की Sale का मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, तो ज़्यादा अभी टाइम वेस्ट करते नहीं है, शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को। तो देखो, सबसे पहला ही जो फ़ोन मैं आपको बताने जा रही हूँ ना, ये आपको नहीं परचेस करना है। सैमसंग गैलेक्सी M51 के बारे में बात हो रही है। Sale में आपको 20,000 की प्राइस में मिलेगा। देख के लग सकता है कि काफ़ी अच्छी डील है, बट आज के टाइम पर नहीं है यार। I mean ये फ़ोन मेरे पास अभी भी है। इस फ़ोन के कैमराज आउटडेटेड हो चुके हैं, बैटरी अभी भी अच्छी है, लेकिन ओवरऑल 20,000 की प्राइस को नहीं जस्टिफाई कर रहा है। अगर आपको 20,000 खर्च करने ही है, then इससे बेटर आप सैमसंग का ही जो F62 है उसको परचेस करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। वो फ्लिपकार्ट पर मिलता है, मैंने उस फ़ोन के बारे में बात करी अपने वीडियो में। 18,000 की प्राइस में मिल जाएगा वो फ़ोन। वहाँ पर इससे बेटर कैमराज है और वही 7000 mAh की बैटरी भी दी हुई है। अदर देन that, अगर आप M series का ही लेना चाहते हो, then M51 का जो अभी अपग्रेडेड वर्जन आया है सैमसंग गैलेक्सी M52, आप उसको परचेस कर सकते हो। वो थोड़ा हायर कॉस्ट में आपको पड़ेगा। I mean phone तो 30,000 में लॉन्च हुआ है, लेकिन Sale में आपको 26,000 में मिल जाएगा। अगर आपके पास HDFC का कार्ड है then आप उसके ऊपर और भी डिस्काउंट ले सकते हो। तो कार्ड जुगाड़ कर लेना, अगर नहीं है तो और भी अच्छे डिस्काउंट्स में आपको फ़ोन मिलेंगे। मैं तो अभी फ़िलहाल यहाँ पर आपको जो फ्लैट डिस्काउंट है वही बता रही हूँ, क्योंकि I know काफ़ी लोगों के पास होगा नहीं। तो 26,000 मेरे अकॉर्डिंग अच्छी प्राइस है M52 5G के लिए। प्रोसेसर अच्छा है, 5G bands का सपोर्ट मिल रहा है, कैमराज भी काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे। मैं पर्सनली उस फ़ोन को यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही जल्द वीडियो भी देखने को मिलेगा। बाकी इसके अलावा iQOO Z3 में भी अच्छा खासा डिस्काउंट है। 20,000 का फ़ोन है, Sale में आपको 18,000 की प्राइस में मिल जाएगा। बट मैं बोलूँगी ये फ़ोन हर किसी के लिए नहीं बना है। किसके लिए नहीं है पहले वो बता देती हूँ। अगर आपको AMOLED panel चाहिए then तो ये फ़ोन आपके लिए नहीं है। लेकिन अगर आपको अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए स्नैपड्रैगन 768G type की, या फिर अगर आपको अच्छे कैमरास चाहिए, then उस हिसाब से ये फ़ोन 18,000 की प्राइस को जस्टिफाई कर रहा है। लेकिन अगर आपका कंसर्न ये है कि iQOO Z3 का जो अभी सक्सेसर आया है iQOO Z5 24,000 का, क्या हम उसको परचेस कर सकते हैं?
देखो वहाँ पर भी आपको I guess 1500-2000 का कुछ कूपन मिल रहा है। HDFC का डिस्काउंट लगाओगे तो 21,000 तक की प्राइस में पड़ सकता है वो फ़ोन आपको। लेकिन मैं फिर भी इस फ़ोन को स्ट्रांगली रिकमेंड नहीं करूँगी। उसके पीछे रीज़न है। देखो iQOO Z3 या iQOO Z5 दोनों में ही हमें IPS LCD panel मिलता है और 21,000 की प्राइस में तो मतलब IPS LCD panel नहीं जस्टिफाइड है। तो उस केस में आप Realme GT Master Edition की तरफ जा सकते हो। वो फ़ोन फ्लिपकार्ट पर मतलब 26,000 का है, 21,000 की प्राइस में पड़ रहा है। तो प्रोसेसर सेम है, 5G bands का सपोर्ट ज़्यादा मिल रहा है Realme के फ़ोन में और ऊपर से AMOLED with 120 hertz refresh rate भी है। तो अगर आपको iQOO से कुछ खास लगाव नहीं है then मेरे according Realme GT Master Edition को आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो फ्लिपकार्ट पर। बाकी तो देखो इस Sale में अगर आपको अपने और भी पैसे बचाने हैं या फिर और डिस्काउंट चाहिए cashback के फॉर्म में, then आप वो भी यहाँ पर अर्न कर सकते हो अगर आप GoPaisa के थ्रू शॉपिंग करते हो तो। ये काम कैसे करता है वो बताती हूँ। नीचे साइन अप लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जैसे ही साइन अप करोगे 25 रुपीज़ का इंस्टेंट cashback मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो 1500 से भी ज़्यादा वेबसाइट्स लिस्टेड है, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, आजियो सब कुछ है यहाँ पर। अभी जैसे मुझे अमेजॉन से गेमिंग कीबोर्ड परचेस करना है तो यहाँ पर अमेजॉन सर्च करते ही मुझे गेट cashback का ऑप्शन मिल रहा है। उसको क्लिक करने के बाद ये सीधा मुझे अमेजॉन पर रिडायरेक्ट कर देगा। वहाँ से जैसे नॉर्मल शॉपिंग करते हैं वैसे ही करनी है। शॉपिंग करने के बाद 24 to 48 hours में मुझे मेरा cashback GoPaisa के अकाउंट में मिल जाएगा और उसको मैं डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकती हूँ या फिर फर्दर वाउचर की तरह भी यूज़ ले सकती हूँ। तो इस तरह से आप cashback अर्न कर पाओगे। अगर आप इसको अपने फ्रेंड्स को रेफ़र करते हो तो वो जब भी cashback अर्न करेंगे उसका 10% आपको मिलेगा। और अभी तो GoPaisa का एक गिव अवे भी चल रहा है जिसमें अगर आप अपना एक मिनिमम ट्रांजैक्शन करोगे तो यहाँ पर आप उनको इंस्टा पर DM या फिर टैग कर दीजिए, आप इस गिव अवे के पार्टिसिपेंट बन जाओगे और आप में से कोई एक लकी विनर होगा जिसको iPhone 12 जीतने का मौका मिलेगा। तो डेफिनेटली GoPaisa को जाके आप एक बार जरूर से चेकआउट करिएगा अगर आपको और भी कैशबैक्स अर्न करने हैं तो। नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एंड देखो शुरुआत में मैंने आपको बोल दिया था ना कि काफ़ी कंपनीज अपना स्टॉक खाली कर रही है, तो वही चीज़ देखने को भी मिल रही है। I mean Redmi Note 10 Pro देख के लगेगा अच्छी डील है क्योंकि 18,000 का फ़ोन 16,500 में मिल रहा है, बुरा नहीं है किसी भी वे में। लेकिन यार आप खुद सोचोगे तो एक टाइम पर Redmi Note 10 Pro जब लॉन्च हुआ था ना तो वो फ़ोन 16,000 का ही था। कंपनी 500-500 रुपये बढ़ा बढ़ा के अभी 18,000 उसका प्राइस कर दिया और Sale में अगेन फिर 16.5 में बेच रहे हैं, तो कोई सेंस है नहीं। वैसे भी थोड़ा पुराना भी हो गया आज के टाइम पर। लेकिन Redmi Note 10 Pro Max को मैं बोलूँगी ये 20 का ही था, अभी Sale में आपको 19,000 की प्राइस में पड़ जाएगा। तो ये फिर भी एक अच्छा सेंस बना रहा है। ऑल्दो इसको भी मैं इतना अच्छे से रिकमेंड तो नहीं करूँगी क्योंकि अभी के टाइम पर थोड़ा हो गया है मतलब पुराना। लेकिन देखो इन दोनों फ़ोन के कंपैरिजन में अगर आप Mi 11X को आज की तारीख में परचेस करोगे ना तो वो ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है।
अभी आप लोग सोचोगे वो तो 30,000 की प्राइस का फ़ोन है बहन, उसको क्यों रिकमेंड कर रहे हो 20-21 हज़ार की प्राइस में। देखो 30,000 का फ़ोन है लेकिन Sale में फ्लैट डिस्काउंट के साथ 27,000 में मिल रहा है। अगर आपके पास HDFC का कार्ड है तो आप उसको यूज़ करके 21,000 की प्राइस में परचेस कर सकते हो। इसलिए बोल रही हूँ कार्ड जुगाड़ कर लेना, बहुत काम आने वाला है। तो 21,000 की प्राइस में बहुत ही ताबड़तोड़ डील है, परफॉर्मेंस अच्छी है, डिस्प्ले अच्छी है, कैमराज मतलब 30,000 की प्राइस को तो नहीं जस्टिफाई करते थे, लेकिन अभी 21,000 में मिल रहा है तो डेफिनेटली जस्टिफाइड है यहाँ पर। और देखो Sale के बीच में अगर और भी कुछ अच्छे इंटरेस्टिंग डील्स मुझे मिलते रहेंगे तो वो मैं अपने यूट्यूब शॉर्ट्स चैनल पर डालती रहूँगी, तो उसको भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको और भी सेल्स के बारे में इंफॉर्मेशन पता लगती रहे। वैसे देखो यहाँ पर एक और जो काफ़ी सॉलिड डील मुझे लगी है वो है सैमसंग गैलेक्सी M32 4G पर। इस फोन को तो मैं मतलब 15,000 में भी रिकमेंड करते हुए आई हूँ और अभी Sale में ये फ़ोन आपको 15,000 की जगह 12,000 की प्राइस में देखने को मिलेगा। HDFC का कार्ड यूज़ करोगे तो और भी सस्ता पड़ जाएगा। एकदम किलर डील है because AMOLED panel देखने को मिल रहा है, फ़ोन के कैमरास काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है, मैंने पर्सनली यूज़ किया हुआ है इस वजह से बता रही हूँ, काफ़ी सही स्मार्टफोन है। इसके अलावा अगर आपको मतलब 15,000 की प्राइस में और भी ऑप्शंस चाहिए सैमसंग के अलावा, then Redmi का Redmi Note 10s, ये भी 15,000 का है, Sale में आपको 13,000 की प्राइस में मिलेगा फ्लैट डिस्काउंट के साथ। और इसमें मतलब Samsung Galaxy M32 4G से भी ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस मिलेगी क्योंकि यहाँ पर MediaTek Helio G95 chipset है, यहाँ पर भी AMOLED panel है, तो आप इसको भी आराम से चेकआउट कर सकते हो। दोनों ही अच्छे ऑप्शंस है। Samsung Galaxy M32 5G को नहीं रिकमेंड करूंगी, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बाकी इसके अलावा तो एक न्यूली लॉन्च्ड डिवाइस है जो कि पहली बार अभी ही Sale में मिल रहा है, मैंने ऑर्डर कर दिया है क्योंकि रिव्यू भी देना है आप लोगों को। फ़ोन का नाम है Mi 11 Lite NE 5G। ये फ़ोन 27,000 का है, 1500 का कूपन मिल रहा है, 25,500 का वैसे ही पड़ जाएगा। बैंक का कार्ड यूज़ करोगे तो 23,500 की प्राइस में पड़ा है ये फ़ोन मुझे। काफ़ी अच्छी डील है वैसे, लेकिन क्या है ना, मुझे इस फ़ोन के कैमरास को लेके थोड़ा सा डाउट है कि कैसे निकलते हैं कैसे नहीं, तो उसके लिए आप मेरे रिव्यूज़ तक का वेट कर सकते हो। लेकिन हाँ, अगर आपको वाकई में अच्छे कैमरा सेटअप चाहिए ही चाहिए और अगर आप 24, 25, 26, 27 हज़ार तक पैसे खर्च करने जा रहे हो, then आप iQOO 7 की तरफ जा सकते हो क्योंकि वो 32,000 का फ़ोन है, Sale में आपको 27,000 की प्राइस में पड़ जाएगा। कैमरास काफ़ी सॉलिड है, परफॉर्मेंस एकदम ताबड़तोड़ मिलेगी। हाँ, बस 5G bands के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा क्योंकि एक दो 5G bands का ही सपोर्ट है, तो अगर उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो then iQOO 7 27,000 की प्राइस में एकदम बॉम्ब डील है। एंड इनफैक्ट यार, अगर आपको प्रीमियम सेगमेंट का फ़ोन परचेस करना ही है then मेरे अकॉर्डिंग Samsung Galaxy S20 FE 5G पर तगड़ा डिस्काउंट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जनरली ये फ़ोन 48-50,000 की प्राइस में मिलता है, Sale में आपको फ्लैट डिस्काउंट के साथ 37,000 की प्राइस में पड़ेगा। स्नैपड्रैगन 865 चिपसेट, अच्छा खासा 5G bands का सपोर्ट दिया हुआ है, AMOLED panel है, I mean काफ़ी प्रीमियम स्मार्टफोन है, आप आराम से इस फ़ोन को कंसिडर कर सकते हो।
बाकी तो I hope कि इस ओवरऑल वीडियो से आपको पता लगा होगा कि कौन से फ़ोन्स को इग्नोर करके कौन सी अच्छी डील्स को आपको ग्रैब करना है। एंड हाँ, अगेन बता दूं कि अगर आप कोई भी परचेज यहाँ पर करने जा रहे हो GoPaisa के थ्रू करोगे तो आपको और एक्स्ट्रा cashback यहाँ पर मिल जाएंगे, तो उसको भी एक बार ज़रूर से चेकआउट कर लेना। बाकी I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर से करिएगा। बाकी मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।